हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है Rahul Jain insurance group. So friends, आज मैं आपको बताने वाला हूं एक ऐसे प्रोडक्ट के बारे में जो कि मार्केट में काफी पॉपुलर है, एलआईसी ऑफ इंडिया का jeevan lakshay के बारे में। सो फ्रेंड्स, इस प्रोडक्ट का टेबल नंबर है टेबल नंबर 933, मतलब कि 933 टेबल नंबर। सो फ्रेंड्स, इस प्रोडक्ट को कंप्लीट इंफॉर्मेशन आप देखिएगा, कंप्लीट वीडियो देखिएगा जिससे कि आपको पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन मिल सके। सो फ्रेंड्स, बहुत सारे लोग आज तक 933 को जो पिच करते हैं वो बहुत अच्छे से पिच करते हैं और क्लाइंट को वो प्रोडक्ट काफी इंप्रेसिव लगता है, काफी अच्छा लगता है। सो फ्रेंड्स, अगर आप इस प्लान को देखना चाहते हैं, इस प्लान की डिटेल को देखना चाहते हैं तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। फ्रेंड्स, अगर आप हमारे इस यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो अभी के अभी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए जिससे कि आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल जाए। फ्रेंड्स, मैं आपको बता रहा हूं कि हम आपके लिए एक प्लेलिस्ट लेकर आए, एक सीरीज लेकर आए हैं जिसके अंदर एलआईसी ऑफ इंडिया के सारे प्रोडक्ट्स आपको बैक टू बैक आपको वीडियोस मिलने वाली हैं और इन वीडियोस को देखने के बाद आपको कंप्लीट बेनिफिट मिलेगा, कंप्लीट इंफॉर्मेशन मिलेगी और कस्टमर को सजेस्ट करके आप अपने इनकम को ग्रो कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, चलिए शुरू करते हैं और जानते हैं कि jeevan lakshay plan किस तरीके से काम करता है और क्या-क्या बेनिफिट्स होते हैं jeevan lakshay plan के। सो फ्रेंड्स, चलते हैं अपनी स्क्रीन पर और समझते हैं कि jeevan lakshay plan आपका किस लिए किस तरीके से काम करता है, क्या-क्या बेनिफिट्स इसके होते हैं। सो फ्रेंड्स, चलते हैं स्क्रीन के ऊपर। सो यहाँ पर मैं आपको बता देता हूं कि जो jeevan lakshay plan है, इस प्लान का टेबल नंबर है 933। सो फ्रेंड्स, टेबल नंबर 933 है और इस प्लान की जो प्रोडक्ट की समरी है वो है लिमिटेड प्रीमियम पेइंग ऑप्शन, मतलब कि इसमें आपको लिमिटेड पे ऑप्शन मिलता है, प्रॉफिट मिलता है, एंडोमेंट एश्योरेंस की गारंटी मिलती है और ये प्लान जो है आपको पॉलिसी टेन्योर से 3 साल कम पे करना पड़ता है। मान लीजिए एग्जांपल के लिए आपकी जो पॉलिसी है वो 20 साल का ड्यूरेशन की है तो आपको 3 साल कम पे करना है, मतलब कि 70 इयर्स तक पे करना है। ठीक है, आप कोई सा भी पॉलिसी का पेमेंट उठा लीजिए, पॉलिसी टर्म उठा लीजिए, आपको पाँच तीन साल कम ही पे करना है। ठीक है, एग्जाम्पल के लिए अगर आप 18 साल की पॉलिसी देते हैं किसी को तो 3 साल कम मतलब कि 15 साल आपको प्रीमियम देना है और maturity आपकी 18 पे होगी। सेम यहाँ पर 17 साल प्रीमियम देना है, 20 साल बाद आपकी maturity होगी। तो इस तरीके से आपका ये प्लान काम करता है। प्रीमियम पेइंग मोड मतलब कि आप यहाँ पर ईयरली, हाफ ईयरली, क्वार्टरली और मंथली एसएसएस और नेच के थ्रू भी कस्टमर को पॉलिसीज दे सकते हैं। सो फ्रेंड्स, इसमें आपको पॉलिसी टर्म जो है, पॉलिसी टर्म इसके अंदर आपकी माइनस थ्री ईयर रहती है, मतलब कि अगर मान लीजिए आप किसी को 20 साल की पॉलिसी दे रहे हैं तो 3 साल कम आपको 17 साल प्रीमियम देना है। इसके अलावा आपका मिनिमम एज एंट्री जो है आपकी इसमें 18 इयर्स है, 18 साल से नीचे आप किसी को प्लान नहीं दे सकते। मैक्सिमम एंट्री एज जो है इसमें आपकी 50 इयर्स की है, आप 50 ईयर के बाद किसी को पॉलिसी नहीं दे सकते। इसमें आपका मैक्सिमम जो है maturity एज, जैसे कि हमने पहले प्रोडक्ट्स में देखा था 75 है, यहाँ पे आपको मैक्सिमम maturity एज 65 का मिलता है। आपको 65 के बाद ही 65 तक मैक्सिमम maturity आपको इस प्रोडक्ट के अंदर लेकर आनी होती है। अब मान लीजिए कोई पर्सन है जो कि 45 एज तक का है और उसको आप मैक्सिमम कितने साल की पॉलिसी देंगे, उसको आप माइनस ट्वेंटी मतलब कि आप 20 साल की पॉलिसी दे सकते हैं, इससे ज्यादा नहीं दे सकते। हालांकि इसके अंदर ऑप्शन है कि आप 25 साल तक का प्रीमियम पेइंग टर्म दे सकते हैं, पॉलिसी टर्म दे सकते हैं, ठीक है। बट यहाँ पर आपको जो मैक्सिमम पॉलिसी जो maturity है वो आपकी 65 तक रहती है, राइट। मिनिमम सम एश्योर्ड जो है आपका एक लाख का है, एक लाख से आप पॉलिसी स्टार्ट कर सकते हैं देना, इसके नीचे का सम एश्योर्ड आप किसी को नहीं दे सकते। मैक्सिमम सम एश्योर्ड जो है वो डिपेंड करेगा सामने वाले की इनकम के ऊपर कि जितने भी उनकी इनकम है उसके हिसाब से आप उनका बेनिफिट दे सकते हैं। इसमें पॉलिसी का बेनिफिट क्या होता है कि ऑन डेथ आपका जो है एनुअल इनकम बेनिफिट जो होगा ten percent of the sum assured होगा, ठीक है, और 110% ऑफ the sum assured होगा including bonus and F A B. मतलब कि अगर हम बात करें कि यहाँ पर अगर कस्टमर को अगर मान लीजिए 10 लाख की पॉलिसी है, मिसहैपनिंग डेथ हो जाती है तो 10 की जगह 11 लाख रुपए का उनको बेनिफिट मिलेगा, right, plus bonus plus final additional bonus, जैसे कि मैंने आपको बताया था पहले वीडियोस में भी। ऑन सर्वाइवल अगर कस्टमर बिल्कुल ठीक रहता है पॉलिसी के टेन्योर तक तो उनको बेसिक सम एश्योर्ड मिलता है, बोनस मिलता है और फाइनल एडिशनल बोनस मिलता है इफ एप्लीकेबल, ठीक है। मतलब कि 15 साल से ज्यादा होगा तो मिलेगा, 15 साल से कम होगा तो नहीं मिलेगा। सो फ्रेंड्स, मैंने जैसे कि बताया था बोनस और फाइनल एडिशनल बोनस की वीडियोस को आप देखना चाहते हैं, कंप्लीट इंफॉर्मेशन चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन पर लिंक दे देता हूं, तो आप सबसे पहले जो हमारा न्यू एंडोमेंट प्लान की वीडियो है वो देख सकते हैं, जिसके अंदर मैंने बोनस और फाइनल एडिशनल बोनस को डिटेल में एक्सप्लेन किया। तो आप उस वीडियो को देख के समझ सकते हैं कि बोनस और फाइनल एडिशनल बोनस क्या है और कैसे कैलकुलेट किया जाता है। अब हम बात करेंगे सरेंडर वैल्यू की। अगर हम कोई भी प्रोडक्ट ले रहे हैं यहाँ पर तो सरेंडर वैल्यू दो साल के बाद आप ले सकते हैं, आपको पैसे की जरूरत है तो अपना प्लान को बंद करा के कस्टमर से आप कंपनी से पैसा वापस ले सकते हैं। अगर हम लोन की फैसिलिटी की बात करें तो अगेन यहाँ पर भी आपको दो साल के बाद लोन की फैसिलिटी मिल जाती है। इसके अलावा आप यहाँ पर इनकम टैक्स का बेनिफिट लेना चाहते हैं तो आपका टैक्स रिबेट जो होगा 80C के अंदर होगा, वो भी अंडर सेक्शन 80C, ठीक है। अगर हम maturity के बेनिफिट की बात करें तो maturity को बेनिफिट जो होता है अंडर सेक्शन 10(10D के अंदर आपको टैक्स फ्री रिटर्न्स मिल जाती है। आपको कोई भी पैसा, कुछ भी पैसा maturity के रूप में मिल रहा है, चाहे वो एक करोड़ है, दस करोड़ है, आपका इवन पांच लाख है, दस लाख है, जो भी अमाउंट है, तो वो आपका अंडर सेक्शन 10(10D के अंदर टैक्स फ्री होता है। आपको कोई भी पैसा, कोई भी टैक्स पे करने की जरूरत नहीं होती जो भी आपको इंश्योरेंस से maturity के रूप में मिल रहा है, राइट। यहाँ पर आपको फॉर्म 360 और 300 जो है आपको फिल करना होता है। 360 मैंने बताया था माइनर लाइफ के लिए होता है, मतलब कि जो 18 साल से कम की एज के हैं उनको 360 होता है, और अगर जो पर्सन 18 साल की ज्यादा के एज के हैं उनको 300 फॉर्म फिल करना होता है, ठीक है। अब हम समझते हैं इस प्लान के जो बेनिफिट्स हैं वो किस तरीके से काम करते हैं। अब मान लेते हैं कि एक पर्सन है जिनकी एज 30 है, ठीक है, माइन थर्टी की एज है और 25 इयर्स के लिए वो पॉलिसी ले रहे हैं, तो 55 साल पे उनको maturity मिल जाएगी, ठीक है। सो जैसा कि हमने पहले भी समझा था कि maturity के अंदर हमें 25 लाख, 27 लाख इस तरीके से अमाउंट मिल जाता है। दूसरी चीज यहाँ पर यह है कि उन्होंने जो प्रीमियम दिया, मान लेते हैं कि 45,000 के आसपास का वो प्रीमियम पे कर रहे हैं पर एनम का, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है कि उनको मैंने बताया आपको कि तीन साल उनको प्रीमियम नहीं देना, ठीक है। तो इसको हम बोल सकते हैं थ्री इयर्स का उनका प्रीमियम पेइंग का जो बेनिफिट है वो मिल जाता है। प्रीमियम नहीं देना तो रिलैक्सेशन पीरियड हो गया, ठीक है, रिलैक्स हो गया यहाँ पर। तो उनको 22 साल तक प्रीमियम देना है, मैच्योरिटी उनकी 25 साल के बाद मिलेगी, 25 साल पे मिलेगी। अब अगर कस्टमर ने यहाँ पर पॉलिसी ली है और मिसहैपनिंग हो जाती है तो इसके अंदर आपकी पॉलिसी बंद नहीं होती। यहाँ पर आपको समझना है कि आपकी पॉलिसी बेसिकली मार्केट में जो भी पॉलिसीज आपको इंश्योरेंस की, लाइफ इंश्योरेंस की यहाँ पर मिल रही है एलआईसी की, वहाँ पर आपकी पॉलिसी डेथ होने के बाद बंद हो जाती है और जो आपका बेनिफिट है कस्टमर को वापस मिल जाता है। ठीक है, यहाँ पर sum assured bonus, final additional bonus है, टोटल अमाउंट जो भी मिलना होता है वो आपको मिल जाता है, पॉलिसी बंद हो जाती है। बट इस वाले प्रोडक्ट के अंदर स्पेसिफिकली आप देख रहे हैं कि कस्टमर के साथ अगर मिसहैपनिंग हो जाती है तो आपका सबसे पहले प्रीमियम स्टॉप हो जाता है, आपका प्रीमियम आगे पे करने की जरूरत नहीं होती। दूसरा बेनिफिट क्या होता है कि टेन परसेंट ऑफ सम एश्योर्ड, ठीक है, ten percent of sum assured कितना हो गया, हमारी दस लाख की पॉलिसी है ये, दस लाख की पॉलिसी पे आपको एक लाख हो गया बेसिकली, और वो आपको मिलेगा कब तक, टिल maturity टर्म। मतलब कि आपकी maturity जब तक नहीं आती तब तक आपको एक एक लाख रुपए अमाउंट मिलता रहेगा। ठीक है, तीसरा इसमें बेनिफिट होता है नॉर्मल मिसहैपनिंग पे, maturity at the end of policy term. अब इसमें बेनिफिट क्या है मैं दोबारा से एक्सप्लेन करता हूं। अगर कस्टमर की नॉर्मल डेथ हो जाती है तो प्रीमियम बंद हो जाएगा, दस परसेंट ऑफ सम एश्योर्ड, दस लाख की पॉलिसी थी तो एक लाख हो गया, उसको टिल maturity पॉलिसी के एंड तक मिलता रहेगा, रेगुलर मिलेगा, एवरी ईयर मिलेगा, हर साल मिलेगा। दूसरा यहाँ पर बेनिफिट है, तीसरा यहाँ पर बेनिफिट है maturity at the end of policy term, मतलब कि आपकी जब पॉलिसी के maturity का टाइम होगा तो उस टाइम पे जो पैसा आपको मिलना था, आपकी मिसहैपनिंग हो गई, मतलब क्लाइंट की मिसहैपनिंग हो गई, और उसके बाद उसकी फैमिली को उसी टाइम के बाद, उसी ड्यूरेशन के बाद वो पैसा मिल जाएगा। ठीक है, सो ये काफी अट्रैक्टिव प्लान है। इसको कैसे पिच करना होता है, कैसे मार्केट करना होता है, वो भी हम समझेंगे बाद में, बट पहले इसको समझना है कि इसके बेनिफिट्स क्या हैं। तो अगर एक्सीडेंटल डेथ हो जाती है तो अगेन यहाँ पे आपका प्रीमियम बंद हो जाता है। दूसरा बेनिफिट क्या है कि आपको यहाँ पर एक लमसम पैसा मिल जाता है, लमसम maturity मिल, लमसम सम एश्योर्ड मिल जाता है। मतलब कि आपने दस लाख की पॉलिसी ली थी तो दस लाख रुपए इमीडिएटली फैमिली को मिल जाएगा। ठीक है, इमीडिएटली। तीसरा बेनिफिट क्या होगा, टेन परसेंट ऑफ सम एश्योर्ड आपको मिलेगा पॉलिसी के एंड तक टिल maturity. जैसे कि हमने पहले वाले ऊपर वाले ऑप्शन में देखा, टिल maturity आपको टेन परसेंट मिलता रहेगा पॉलिसी के एंड तक। तो एक लाख रुपए आपको मिलना शुरू हुआ और पॉलिसी के एंड तक मिलता रहेगा। ठीक है, फोर्थ बेनिफिट इसमें यह आता है कि अगर आप पॉलिसी मान लीजिए एक्सीडेंटल डेथ हो रही है तो maturity भी मिलेगी at the end of the policy term.
ठीक है, कस्टमर की अगर एक्सीडेंटल डेथ हो रही है तो चार बेनिफिट है। पॉलिसी आपका प्रीमियम स्टॉप हो जाएगा, टेन लाख रुपीज मतलब कि सम एश्योर्ड आपको इमीडिएटली मिल जाएगा। इसके बाद टेन लाख रुपीज मतलब कि ten percent of the sum assured जो है आपको टिल maturity तक मिलेगा। एक लाख रुपए हर साल मिलेगा पॉलिसी के एंड तक, और maturity भी मिलेगी पॉलिसी के एंड में जब आपकी पॉलिसी का ड्यूरेशन कंप्लीट हो जाएगा। आप नहीं है तो आपकी फैमिली को मिलेगा, राइट। सो ये एक्सीडेंटल बेनिफिट का एक्सीडेंटल डेथ का बेनिफिट है। अब इसके बाद आता है डिसेबिलिटी बेनिफिट। यहां पर भी अगेन आपको बेनिफिट मिलता है, प्रीमियम आपका स्टॉप है। दूसरा आपको बेनिफिट मिल रहा है टेन परसेंट ऑफ सम एश्योर्ड, जो आपका बेनिफिट है टेन ईयर्स तक मिलेगा, ठीक है। जो एक्सीडेंटल में है दस, दस सालों तक होता है, लेकिन एक्सीडेंटल और नॉर्मल डेथ में आप देखेंगे टिल maturity तक है, जब तक पॉलिसी का ड्यूरेशन है जब तक है, ठीक है। तीसरा इसमें बेनिफिट होता है maturity at the end of policy term, ठीक है। यहां पर आपकी पॉलिसी के टर्म पे एंड ड्यूरेशन पे आपको पैसा जो है वापस मिल जाएगा, ठीक है। सो यहां पर आपको समझना है कि किस तरीके से आपका बेनिफिट होता है। तो चलिए इसको समझते हैं एक इलस्ट्रेशन के तौर पे, ठीक है। सो जीवन लाभ आपने प्लान लिया, table number nine double three, policy term है पच्चीस साल का, लेकिन आपको प्रीमियम देना है बाईस साल, जैसे कि मैंने बताया था तीन साल कम ऑप्शन होता है, तीन साल कम देना होता है, ठीक है। राम है, मिस्टर राम, थर्टी की एज में दस लाख का प्लान ले रहे हैं। पॉलिसी का जो प्रीमियम पेइंग टर्म है, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ भी है प्रीमियम पेइंग पीरियड लिखा है, टर्म होता है बेसिकली। पीपीटी जो है इसकी ट्वेंटी टू है, बाईस साल की है, ठीक है। बाईस साल तक प्रीमियम देना है, पच्चीस साल पे आपको maturity मिलेगी। इसका जो प्रीमियम है विदाउट जीएसटी ईयरली फोर one seven five nine है। जीएसटी का अगर हम इंक्लूड कर देंगे जो कि साढ़े चार परसेंट होता है एलआईसी के एंडोमेंट प्लान के अंदर, तो four four three six three eight मतलब कि फोर्टी थ्री सिक्स थर्टी एट आपको पे करना होगा। अगर आप मंथली की बात करें तो थ्री सेवन वन फोर आपको पे करना है। सब्सिक्वेंट ईयर, फर्स्ट ईयर आपको ये देना है, सेकंड ईयर से लेके पॉलिसी के ड्यूरेशन तक मतलब कि बाईस सालों तक आपको ये देना होगा। इसमें जीएसटी आपका कम हो जाता है, सवा दो परसेंट हो जाता है, तो कस्टमर को four two six double nine देना होगा इंक्लूडिंग जीएसटी, जो कि ईयरली प्रीमियम है। अगर हम मंथली की बात करें तो थ्री सिक्स थ्री फोर कस्टमर को पे करना होगा। अब हम बात करते हैं प्लान के बेनिफिट्स पैटर्न की। प्लान किस तरीके से आपका काम करेगा। मान लेते हैं थर्टी की एज है और थर्टी की एज के बाद मैंने बताया कि पच्चीस साल के बाद आपको पैसा मिलेगा, maturity मिलेगी। तो यहाँ पर आपको देख रहे हैं कि आप ट्वेंटी सिक्स लाख रुपीस की maturity मिल रही है, बट आपको प्रीमियम कहाँ तक पे करना है, फिफ्टी टू तक। आप देख रहे हैं कि प्रीमियम जो है आपको जो है फिफ्टी टू तक पे करना है और फिफ्टी फाइव के बीच में यहाँ पर आपका रिलैक्सेशन हो गया, ठीक है। लाइफ कवर जो है दस लाख से लेके छब्बीस लाख तक है, बिकॉज हर साल बोनस ऐड हो रहा है। आपको प्रीवियस वीडियोस में भी मैंने एक्सप्लेन किया है।
In case of unfortunate event nominee will get annual income. मैंने बताया ना कि नॉमिनी को हर साल पैसा मिलेगा, एक लाख रुपए पेड एनुअली कंपनी जो है, इंश्योरेंस कंपनी जो है, वो आपके डेथ के बाद या आप कस्टमर की डेथ के बाद फैमिली को पैसा देना शुरू कर देगी और साथ में लास्ट में जाके ये अमाउंट पूरा का पूरा maturity अमाउंट भी मिल जाएगा। और यहाँ पर आप देख रहे हैं no premium paid thereafter, मतलब कि कोई भी प्रीमियम देने की भी जरूरत नहीं होगी, ठीक है। तो यहाँ पर आपको जो प्रीमियम में टोटल पैसा जा रहा है, टोटल प्रीमियम जा रहा है, वो है लगभग नौ लाख चालीस हजार। टोटल रिटर्न जो है आपकी छब्बीस लाख रुपए बनती है और टैक्स सेविंग लगभग आपकी दो लाख बानवे हजार रुपए की हो रही है, तीन लाख रुपए की हो रही है, ठीक है। Maturity बेनिफिट की बात करें तो आपको यहाँ पर सम एश्योर्ड में maturity के अंदर दस लाख मिल रहा है, बोनस लगभग साढ़े ग्यारह लाख मिल रहा है, फाइनल एडिशनल बोनस लगभग साढ़े चार लाख मिल रहा है। टोटल जो एक्सपेक्टेड जो है आपकी रिटर्न जो है छब्बीस लाख रुपए हो जाती है। आपने जो प्रीमियम पे किया वो लगभग नौ लाख चालीस हजार रुपए किया और आपका जो अगर टैक्स बेनिफिट की बात करें तो हर साल आप तेरह हजार से ज्यादा टैक्स टैक्स सेव करने वाले हैं। और अगर आप यहाँ पर बात करें कि टोटल प्रीमियम जो है, आप टोटल टैक्स कितना सेव कर रहे हैं, लगभग दो लाख बानवे हजार रुपए का, ठीक है। तो अगर हम टोटल प्रीमियम में से इसको माइनस कर दें तो आपका अमाउंट बन जाता है छह लाख अड़तालीस हजार। तो कस्टमर अगर देखा जाए तो नॉर्मली छह लाख अड़तालीस हजार रुपए नेट प्रीमियम पे कर रहे हैं। अब अगर हम डिडक्शन कर दें उसके साथ टैक्स की, ठीक है, तो क्योंकि टैक्स का बेनिफिट ले रहे हैं तो उसको टैक्स का बेनिफिट भी यहाँ पर मिल रहा है। How the plan works, अब हम बात करेंगे मिस्टर राम जो कि 42,000 समथिंग पे कर रहे हैं अगले बारह बाईस सालों के लिए। Maturity की बात करें तो उनको sum assured bonus final additional मिल रहे हैं छब्बीस लाख रुपए, पच्चीस सालों तक उनको ये पूरा maturity अमाउंट मिलने वाला है, ठीक है। अगर मान लीजिए अगर मिसहैपनिंग डेथ होती है तो 110% जो है उनको मिलेगा, प्लस बोनस और फाइनल एडिशनल बोनस मिलेगा, ठीक है। On occurrence of the unfortunate event, अगर यहाँ पर हम बात करें कि उनके साथ अगर कोई मिसहैपनिंग हो जाती है तो 10% ऑफ the sum assured उनको टिल maturity तक मिलेगा, उनके फैमिली को, उनके नॉमिनी को मिलेगा। Additional term insurance cover will be purchase, यहाँ पर एडिशनल आप टर्म इंश्योरेंस या टर्म राइडर प्लान भी आप ले सकते हैं, तो इसके अंदर ये सब चीजें, ये बेनिफिट्स आपको मिल जाते हैं, राइट। अब हम इस प्लान के बेनिफिट्स की और इस प्लान के कवरेजेस की बात करें, क्या-क्या कवरेजेस हैं और क्या-क्या बेनिफिट्स हैं। एज, ईयरली प्रीमियम, आपका नॉर्मल कवर, लोन बेनिफिट्स, आपको सरेंडर वैल्यू और आपका रिटर्न, आपको कितना पैसा देना है और कितना मिल रहा है और कितना ड्यूरेशन में, ये चीज आपको ध्यान रखनी है। कस्टमर को भी यही चीज समझनी होती है, ठीक है। कस्टमर मान लीजिए थर्टी एज पे पे कर रहा है फोर्टी थ्री थाउजेंड, पांच लाख दस हजार रुपए का उसका नॉर्मल रिस्क कवर है, एक्सीडेंटल रिस्क कवर छह लाख दस हजार का है। अब धीरे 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 वो जो प्रीमियम पे कर रहा है, अब आप देख रहे हैं कि जो प्रीमियम पे कर रहा है उसने 51 ईयर तक पे किया, उसके बाद तीन चार साल उन्होंने, तीन साल उन्होंने पे कर नहीं किया, ठीक है। जस्ट बिकॉज इसके अंदर एक ऑप्शन है कि आपको लास्ट के थ्री इयर्स में रिलैक्सेशन मिल जाता है, आपको प्रीमियम नहीं देना होता, ठीक है। कस्टमर को यहाँ पर रिटर्न की बात करें तो कस्टमर को यहाँ पर रिटर्न में 26 लाख रुपए का रिटर्न मिल रहा है जो कि सम एश्योर्ड बोनस और फाइनल एडिशनल बोनस को लगाकर है। अब मान लीजिए कस्टमर को मान लीजिए पैसे की जरूरत है 45 पे, ठीक है। अब उसको अगर पैसे की जरूरत है तो वो अपनी पॉलिसी को यहाँ पर लोन भी ले सकता है लगभग 5 लाख रुपए का। यहाँ पर अगर वो पैसे को सरेंडर करना चाहता है, अपनी पॉलिसी को सरेंडर करना चाहता है, तो लगभग साढ़े छह लाख रुपए का सरेंडर वैल्यू भी मिल जाएगा। लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अगर कस्टमर की इस एज पे मिसहैपनिंग हो जाती है, एक्सीडेंटल डेथ हो जाती है या फिर नॉर्मल मिसहैपनिंग हो जाती है, तो 36 लाख रुपीस का नॉर्मल रिस्क कवर होता है और यहाँ पर accidental risk cover 46 lakh rupees का हो जाएगा। क्यों? क्योंकि इसके अंदर एवरी ईयर बोनस ऐड होता है। मैंने आपको पहले भी बताया था कि यहाँ पर इस प्लान के अंदर आपको या किसी भी इंश्योरेंस प्लान के अंदर, एलआईसी प्रोडक्ट के अंदर आपको हर साल बोनस एडिशन मिलता है, ठीक है। सो वो आपको समझना है और वही चीज आपको क्लाइंट को समझानी होती है। अब हम एक सिनेरियो ले रहे हैं, यहाँ पर मान के चलिए कि एक एग्जांपल में यहाँ पर आफ्टर 6 ईयर जो कि रिस्क कवर का बेनिफिट है इस प्लान के अंदर, अगर किसी पर्सन की मिसहैपनिंग हो जाती है तो क्या बेनिफिट होगा, ठीक है। प्लान लिया था 30 की एज पे, प्रीमियम दे रहा है, उन्होंने 6 साल प्रीमियम दिया। अब 6 साल तक उनका रिस्क कवर नॉर्मल और एक्सीडेंटल दोनों चल रहा था, यहाँ 0 0 इसलिए बिकॉज यहाँ पर रिस्क कवर का एनालिसिस कर रहे हैं, ठीक है। अगर हम बात करें नॉर्मल डेथ की, तो यहाँ पर नेक्स्ट ईयर ऑनवर्ड्स, यहाँ पर आप देख रहे हैं नेक्स्ट ईयर ऑनवर्ड्स 1 लाख रुपए उनको हर साल मिलना शुरू हो जाता है, ठीक है। सो उनको हर साल मिलेगा जो कि टोटल एंड तक मिलेगा। अब यहाँ पर 26 लाख रुपए मिल रहा था मैच्योरिटी पे, अब हो गया 27, क्योंकि 26 लाख रुपए आपका हो गया मैच्योरिटी का और 1 लाख रुपए हो गया आपका ये सर्वाइवल बेनिफिट का, ठीक है। इसको हम सर्वाइवल बेनिफिट बोलते हैं, आपको रिस्क कवर बोलते हैं कि किसी भी पर्सन की मिसहैपनिंग हो जाती है तो उनकी फैमिली को सर्वाइवल बेनिफिट मिल रहा है, सर्वाइवल अमाउंट मिल रहा है, ठीक है। अगर in case of accidental death, ये है आपका नॉर्मल डेथ, ये है आपका एक्सीडेंटल डेथ। अगर एक्सीडेंटल डेथ हो जाती है तो यहाँ पर उनको क्या मिलेगा, एक सम एश्योर्ड, जितने की पॉलिसी थी वो सम एश्योर्ड पूरा का पूरा इमीडिएटली मिल जाएगा। साथ में उनकी फैमिली को एक एक लाख रुपए एंड तक मिलता रहेगा, ठीक है। और एंड में जाके पॉलिसी के अंदर 27 लाख रुपए उनकी फैमिली को दोबारा मिलेगा। अब आप देखिए, या आ, अगर इस प्लान की बेनिफिट की बात करें, अगर किसी पर्सन ने आज प्लान ले लिया तो सबसे बड़ी बात क्या है, इस प्लान के बेनिफिट्स बंद नहीं हो रहे, प्लान पॉलिसी बंद नहीं हो रही, रेगुलरली आपके फैमिली को आपके बेनिफिट्स इसको मिलते चले जाएंगे। अगर आपके नॉर्मल मिसहैपनिंग है तो इस तरीके से बेनिफिट होगा, अगर आपके एक्सीडेंटल मिसहैपनिंग है तो आपके इस तरीके से बेनिफिट होगा। इसमें बेसिकली अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको एक सम एश्योर्ड मिल गया, यहाँ पर आपको एक सर्वाइवल बेनिफिट मिल गया, ठीक है, और यहाँ पर आपको पूरी की पूरी maturity मिल गई, maturity बेनिफिट मिल गया। तो आप देखिए कि कितना ज्यादा बेनिफिट आपको इस प्रोडक्ट के अंदर मिल जाता है। सो फ्रेंड्स, ये है हमारे jeevan lakshay के प्रोडक्ट की प्रेजेंटेशन, कंप्लीट एनालिसिस कि किस तरीके से आप क्लाइंट के सामने इस प्लान को डिस्कस कर सकते हैं, जस्ट बिकॉज क्योंकि अगर आपको खुद को नॉलेज नहीं होगी तो आप क्लाइंट के साथ भी डिस्कस नहीं कर पाएंगे। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले आप इन वीडियोस को जो मैं आप लोगों के लिए डेली लेकर आ रहा हूं, इन वीडियोस को देखिए। अगर आपका कोई भी डाउट है, कोई भी कंफ्यूजन है, तो इनको एक बार रिपीट करके देखिए, अपने नोट्स बनाइए, सो दैट आपकी सारी चीजें क्लियर हो सके। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो के साथ मैं आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको लिंक दे रहा हूं जिससे कि आप ये प्रेजेंटेशन दोबारा से देख सके, समझ सके कि कैसे कैसे मैंने आपको ये सारी प्रेजेंटेशन समझाई है। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन पे पूछ सकते हैं या फिर डिस्क्रिप्शन पे मेरी टीम का नंबर है, आप उनसे भी बात कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप चाहते हैं कि अपने इंश्योरेंस एडवाइजरी बिजनेस को बढ़ाना, तो अभी के अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे कि आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल सके। अब आगे सीरीज में मैं आपको लेकर आऊंगा एलआईसी के और भी मल्टीपल प्रोडक्ट्स जो कि आप समझ के कस्टमर को समझा के अपने बिजनेस को ग्रो कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो जल्दी से लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, जिससे कि और भी लोग जीवन लाभ, jeevan lakshay या फिर जीवन आनंद प्रोडक्ट के बारे में डिटेल में समझ सके। सो फ्रेंड्स, अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Till the time, be safe, be insured.